दोस्तो बिग बोस सीजिन 15 के लाइफ फीड में इस समय घर के अंदर तेजू और करण एक दूसरी के साथ काफी अच्छी बॉंडिंग शेयर करते वे दिखाई दे रहे हैं और दोनों ही कंटेश्टेंट इससमय इतनी रोमेंटिक बाते कर रहे हैं जिसे सुनकर आपके चेरे पे भी मुस्कान आ जाएगी दरसल दोस्तो आपको बटा दे कि इस समय दोनों ही अपनी ड्यूटीज कर रहे हैं यानि कि चौपिंग करते वे दिखाई दे रहे हैं और इसी दोरान दोनों बेट कर ये बात कर रहे हैं कि यार देखो ना मौसम कितना अच्छा हो रहा है एकदम रॉमेंटिक वाला मौसम हो रहा है आपको बदा दे कि इस समय मुंबई में बारिश हो रही है यानि कि Big Boss के गर में भी काफी जदा बारिश हो रही है और उसे देखते हुए दोनों ही कंटेश्टेंट काफी रोमेंटिक होते जा रहे हैं इस दुरान करन ने कहा कि यार ऐसे मौसम में तु मेरे साथ बाइक पे हो और हम कहीं लंबे सफर पर यानि कि रोल ट्रिप पर जाएं तो कितना अच्छा होगा ये सुनकर तेजु के चेरे पर मुस्कान आ गई वही करन ने कहा कि इसे में तुम मेरे को बाहों में पकड़ कर रखो तो मुझे काफी अच्छा लगेगा जिसके बाद तेजु ने भी कहा कि हाँ यार मुस्कान तो काफी अच्छा हो रखा है और सोच ऐसे में हम कहीं रोल पर जाते रहें और गर्मा गर्म उपर से पकोड़िया मिल जाएं तो मज़ा ही कुछ और होगा ये सुनने के बाद तो कहीं न कहीं करन कुंदरा के भी मूँ में पानी आ गया क्योंकि दोस्तो गर के अंदर पकोड़ियां खाना तो मुम्किन है नहीं क्योंकि गर के अंदर तो ये इतना राशन मिल नहीं पाता कि इनको पकोड़ी नसीब हो जाए लेकिन दोस्तो करन ने तेजु से वादा किया है कि जब जब विग बॉस के गर के बाहर जाएंगे तो वो एक ऐसा रोट्रिप जरूर रखेंगे खिर दोस्तो ये तो देखना दिल्चस्प होगा कि कब दोनों कंटेस्टेंट शोग को जीत कर करके बाहर आते हैं और उसके बाद आगे की लाइफ इनकी कैसी रहती है उमीद करते हैं दोनों इसी तरीके से एक दूसरे के साथ पूरी जिन्दगी पर देते रहें फिलाल दोस्तो आपको तेज और करन की ये बाते कैसे लगी कमेंट करके हमें जरूर बताईए और यदि आप भी तेज रन के फैंस हैं तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें